आंसू वैसे जनरली नहीं निकलता है, लेकिन मैं आप लोगों की परेशानियां देख के इतना परेशान हूँ कि मैं सौ प्रतिशत आपकी उम्मीदों पे खरी उतरूंगी। यहीं निकसपुर मेरा गांव है, राजा सुल्तानपुर, नरियाव, जहांगीरगंज।
दबाओ तो का नाम मोदी को चला जाता है, मायावती पाती नहीं है।
सत्रह साल की नौकरी में मैंने एक इंच ज़मीन अपने लिए कभी नहीं खरीदी और आगे भी अगर मुझे आप मुझ पे भरोसा करके जी।
अपने जिले आजमगढ़ में और लालगंज लोकसभा क्षेत्र में और यहाँ के प्रत्याशी जो बसपा से हैं, इनको बनाया गया यहाँ पे है। आइए इनसे ही बात करते हैं। सबसे पहले स्वागत हमारे चैनल में आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय। मेरा नाम Dr इंदु चौधरी है, मैं बी एच यू वाराणसी में अंग्रेजी विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ।
जी, आप मैदान में आ चुकी हैं, कौन सा आपका मुद्दा होगा, किस लिए आप इस चुनाव क्षेत्र में आई हैं?
देखिए, हम कोई मुद्दा लेके चुनाव में नहीं आए हैं। मुद्दा तो इतने सारे हैं जिसको मेन स्ट्रीम मीडिया तो कहीं दिखा ही नहीं रहा है, लेकिन हम मुद्दा सिर्फ यही है कि जो समाज है वो जिस तरीके से महंगाई की मार, गरीबी की मार और झूठ से परेशान है, वो सारा झूठ का पर्दाफाश होना चाहिए, हकीकत लोगों के सामने आनी चाहिए। और जो भारतीय संविधान है वही हमारा मुद्दा है, वही हमारा एजेंडा है, जिसको शत प्रतिशत लागू करने के लिए हमारी माननीय बहन जी हमेशा कटिबद्ध रही हैं। अपने शासनकाल के दौरान सर्व समाज की उन्होंने बात की, सर्व समाज के हित की बात की, वही सारे सर्व समाज के जो भी हित के मुद्दे हैं वही लेके हम जनता के बीच में आए हैं।
क्या आपको लगता है संविधान में कुछ दिक्कतें चल रही हैं? कानून कितने
संविधान में कभी कोई दिक्कत नहीं रही है। हाँ, यह है कि संविधान के पालनकर्ता जो होते हैं, जो इम्प्लीमेंटर्स हैं, जो संविधान को लागू करने का जिनके पास अधिकार था, उन्होंने सही तरीके से संविधान को लागू नहीं किया। लेकिन बहुजन समाज पार्टी की चार चार बार सरकार जो उत्तर प्रदेश में बनी, उसने संविधान को बहुत सही तरीके से लागू करने का प्रयास किया। और देश के अगर शासन सत्ता में, केंद्र में अगर हमारी माननीय बहन जी पहुँचती हैं तो जो रहा सहा जो कमी है उसको पूरा किया जा सकता है।
क्या आपकी जनता तैयार है?
बिल्कुल, हमारी जनता से आप डायरेक्ट हमारी जनता से आप लिए, क्योंकि मैं जनता की तो लीडर पहले से ही थी, अब तो पॉलिटिकल लीडर मैं अब बनने की कोशिश कर रही हूँ।
कितना आपसे खुश है?
पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म पे मैं अभी एक हफ्ते से आई हूँ। इसके पहले मैं जनता के बीच में पिछले दस साल से लगातार पूर्वांचल के बहुत सारे ज़िलों में हम लोग घूम घूम करके कैडर कैंप्स कर रहे थे। तो हमारे लिए जो मैं आज ये घूम रही हूँ जनता के बीच में, ये बिल्कुल भी नया नहीं है। जो लोग यूट्यूब चलाते होंगे वो मुझसे पहले से ही जुड़े हैं। बहुत सारे गाँव में तो हम लोग खाना भी खाए हैं, सोए भी हैं, उठे। बहुत सारे गाँव में हम जनता के बीच में पहुँच रहे हैं तो कहें बहनी तू आए गए हमारे जीव जुड़ाए गए, हमके बहुत तसल्ली बा, हमन तो बहुत इतना संतुष्ट हैं, इतना खुश हैं, इतना इतना वोट दे। तो जब इतनी इतनी बातें जनता का प्यार दुलार सम्मान मिल रहा है तो निश्चित रूप से इस बार कोई भी टक्कर में हमको दिखाई नहीं दे रहा है।
बाकी जो भी अच्छे दल के नेता हैं,
लोग विपक्षी लोगों के लिए तो हम क्या कहेंगे, विपक्षी अपना काम करें, हम सत्य के मार्ग में हैं, सत्य के मार्ग पे हैं तो जीत हमारी ही होनी। आप सबसे यही कहूँगी कि मैं, अगर आप लिस्ट उठा के देख लीजिए, सिर्फ अगर आजमगढ़ की बात करें तो बाकी जितने भी प्रत्याशी हैं आप उनसे एजुकेशन वाइज कंपेयर कर लीजिए, आप उनकी शिक्षा योग्यता के हिसाब से अगर देख लीजिए तो सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा प्रत्याशी हूँ। अगर क्रिमिनल बैकग्राउंड देख लीजिए तो एकदम साफ पाक मेरा बैकग्राउंड है, कोई भी जो है क्राइम से करके नहीं यहाँ आपके बीच में आई हूँ। दूसरा, जनता की सेवक पहले ही रही हूँ, अपना सर्वस्व जनता के लिए पहले ही न्यौछावर किए हुए हूँ। तो जनता के बीच से जनता के लिए यहाँ पर हम आए हैं। तो ये सारी जो लोग हैं, हमारे जो जनमानस है, जो अपनी अपनी समस्याएं गांव में पहुंचने पर अब मुझे नेता के रूप में देख करके बता रहा है, मैं निश्चित रूप से आपकी उन सारी बातों को, उन सारी कठिनाइयों को, उन सारी परेशानियों को दूर करने का प्रयास करूंगी। और इसके साथ ही साथ जो भी छोटे-छोटे मुद्दे हैं, हम उन सारे मुद्दों पे काम करेंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा जो हमें गांव में जो पिछड़ापन दिख रहा है वो है रोड्स नहीं दिखाई दे रही, बेसिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत वीक है, सड़क नहीं है, नाली नहीं है, निकासी नहीं है, जो पक्के मकान नहीं हैं। हम खुद बहुत देख करके परेशान हैं कि किस प्रकार से छोटी-छोटी झोपड़ियों में लोग आज भी आज़ादी के पचहत्तर साल बाद भी रहने के लिए बाध्य हैं। ये मेरे लिए वास्तव में मतलब मैं देखती हूँ तो मुझे बहुत कष्ट होता है कि हम अब बड़ा बड़ा घर बना लेते हैं, हम लोग इंटीरियर करने के लिए जो है परेशान रहते हैं कि घर में ऐसा लाइट लगवा लें, ऐसा लगवा लें, लेकिन जब अपनी जनता को देख रहे हैं किस हालत में वो रह रही है, तो ये कोई चुनावी बात नहीं है। मेरा दिल में बहुत ज़्यादा जो है मतलब करुणा आ जाती है कि हम कितना कुछ कर दें। सत्रह साल की नौकरी में मैंने एक इंच ज़मीन अपने लिए कभी नहीं खरीदी, और आगे भी अगर मुझे आप मुझ पे भरोसा करके क्षेत्र की जनता जीत के संसद में भेजती है तो मेरे आँख से आंसू वैसे जनरली नहीं निकलता है, लेकिन मैं आप लोगों की परेशानियां देख के इतना परेशान हूँ कि मैं सौ प्रतिशत आपकी उम्मीदों पे खरी उतरूंगी। यहीं निकसपुर मेरा गांव है, राजा सुल्तानपुर, नरियाँव जहांगीरगंज मेरा ननिहाल है। आप लोग जब चाहे तब मुझे पकड़ सकते हैं मेरे घर के थ्रू। अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं जनता के बीच दोबारा नहीं आऊँगी।
आरोप लगता रहता है कि मतलब कि जो नेता यहाँ से जीत के चले जाते हैं वो आते ही नहीं क्षेत्र में।
जी हाँ हाँ, तो मैं वही कह रही हूँ कि आरोप जो तमाम जनता लोगों के ऊपर लगता है, नेता लोगों के ऊपर कि आते नहीं, तो मैं जनता की नेता हूँ, मैं राजनेता नहीं हूँ। तो मैं जनता की सेवा के लिए पहले भी रहती थी और आज भी मैं जनता की सेवा के लिए ही हूँ। मैं किसी धनाढ्य परिवार की नहीं हूँ, किसी बड़े सेठ की बेटी नहीं हूँ, एक मामूली सी नौकरी करने वाले रेलवे कर्मचारी की मैं बेटी हूँ। और हमारा भी परिवार बहुत अभाव में रहा है, लेकिन आप लोगों की जो दशा मैं देखती हूँ, मेरे पापा जो जो बातें हमको बताते थे कि हमारा बचपन ऐसे बीता कि दादी बोलती थी कि पेट में पाथर रख ला, इतना भूख लगती है, उस ज़माने में तो अनाज भी नहीं होता था, उससे स्थितियाँ मुझे आज बहुत ज़्यादा बेहतर नज़र नहीं आती हैं। हाँ, ये है कि अब हर एक व्यक्ति का पेट तो ज़रूर भर रहा है, लेकिन इसके बावजूद जो बेसिक चीज़ें हैं जो समाज को मिलनी चाहिए वो अभी भी नहीं मिल रही हैं। हमारा मेन फोकस उन सारी चीज़ों पे होगा कि जो एक एक जो व्यक्ति तक, जो इस क्षेत्र की जनता के जो प्रतिनिधि होते हैं, उनका जो भी दायित्व बनता है वो वो एक एक तिनका तिनका आप लोगों तक ज़रूर पहुँचे।
युवाओं के लिए क्या सोचेंगी?
युवाओं के लिए यही संदेश है कि बच्चों, हम पढ़ लिख पाए। एक गाना भी आपने व्हाट्सएप पे, यूट्यूब पे, ट्विटर पे तमाम चल रहा है कि हम पढ़ेंगे तो डॉक्टर बन जाएंगे, हम पढ़ेंगे तो आगे बढ़ जाएंगे। तो पढ़ने का कोई विकल्प नहीं है, पढ़ाई लिखाई का कोई विकल्प नहीं है। भारत का संविधान बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर लिख पाए क्योंकि वो पढ़े लिखे थे। राहुल सांकृत्यायन की ये धरती है। आजमगढ़ में ही केदारनाथ पांडे उर्फ राहुल सांकृत्यायन, जो कि बौद्ध धर्म के सबसे बड़े ज्ञाता में उनका नाम आता है, ये राहुल सांकृत्यायन की धरती है। इतना जो शिक्षा दीक्षा उन्होंने हासिल कर पाई, सिर्फ पढ़े लिखे थे इसलिए। भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी चाहे बनी हो, चाहे उत्तर प्रदेश की चार चार बार मुख्यमंत्री बहन जी बनी हो, चाहे ममता बनर्जी या जयललिता हो, ये तमाम जो नायिकाएं इसमें आज इस देश में हैं, ये सारे लोग इतने बड़े बड़े पद पे पहुंच पाए क्योंकि ये पढ़े लिखे थे और इन सब की डिग्रियां फेक नहीं बल्कि ओरिजिनल थी। तो इसलिए पढ़िए लिखिए, झूठे लोगों को अपना आदर्श मत बनाइए, किसी भी प्रकार से छल से कपट से अपनी डिग्री मत हासिल कीजिए, मेहनत से पढ़ाई कीजिए और पढ़ लिख करके अगर आपको नौकरी नहीं भी मिलती है तो भी कम से कम एक अच्छे नागरिक बनिए और समाज के प्रति जो आपका कर्तव्य है उसको सही प्रकार से निर्वहन कीजिए।
तमाम लालगंज की जो जनता है कैसे विश्वास करेगी आप पे?
जनता को विश्वास करने की बहुत सारी वजह हैं, क्योंकि मैं 10 साल से सक्रिय हूँ और सबसे ज़्यादा जो समय इस 10 साल में मैंने दिया वो आजमगढ़ में ही दिया। ये हो सकता है कि सराय मीर के इस इस वाले एरिया में हम नहीं आ पाए हों, नहीं तो सराय मीर में भी दिन में रात में तमाम जो कार्यक्रम शुरुआती दौर में हमने किए वो इसी समय थे, इसी इसी आजमगढ़ में की लालगंज लोकसभा में था। इसके अलावा लालगंज की जो मेन पूरा मेरे लिए खाली लालगंज ही नहीं बल्कि पूरा आजमगढ़ अपना परिवार है। तो आजमगढ़ के अलग अलग ब्लॉक्स में, आजमगढ़ में टोटल 22 ब्लॉक्स हैं, 22 ब्लॉक के 11 ब्लॉक तो हमने एक ही गर्मी की छुट्टियों में कवर कर लिए थे और नेक्स्ट जो हमारा समर हॉलीडेज़ होता है, गर्मी की छुट्टियां होती हैं, हमने बाकी ग्यारहों ब्लॉक में कार्यक्रम किया। कार्यक्रम का मतलब है कि जन जागरूकता के कार्यक्रम किए। तो जब हम लगातार आपके बीच में हैं, हमारा घोषणा पत्र, शपथ पत्र, जब हमारा नामांकन होगा तो आप देख लीजिएगा, सत्रह साल की नौकरी में मेरे पास एक इंच ज़मीन नहीं है, सत्रह साल की नौकरी में मेरे पास एक रुपया बैंक बैलेंस नहीं है। वो इस वजह से क्योंकि हमने सब कुछ अपने समाज के लिए समर्पित कर दिया। तो जनता को ऐसा अगर ईमानदार प्रत्याशी आज आप भरोसा नहीं करोगे तो इसके बाद आप कभी किसी पे भरोसा नहीं कर पाओगे।
बिल्कुल, तमाम नेता जो उठे हैं, प्रत्याशी हैं, वो लोग वादा कर रहे हैं हम ये करेंगे ये करेंगे, आपका क्या विचार रहेगा इस पर?
देखिए, जो नेता वादा कर रहे हैं वो चुनाव निकल जाने के बाद, जैसे एक बार कहा था नेता ने, उन्होंने कहा था ये तो चुनावी जुमला है, ये तो चुनावी जुमला है, आपने सुना होगा। जो तथाकथित बड़े बड़े नेता लोग हैं उन्होंने कहा अरे पंद्रह लाख आएंगे आएंगे आएंगे। बाद में चुनाव के बाद लोगों ने पूछा आपने तो प्रॉमिस किया, तो उन्होंने कहा अरे वो तो चुनावी जुमला था। तो हम जुमलेबाजी न करने आए हैं, ना हम जुमलेबाजी में विश्वास रखते हैं। हम भारतीय संविधान में पूर्ण आस्था और विश्वास रखते हैं, बहन जी बहन कुमारी मायावती की जी की नीतियों में आस्था और विश्वास रखते हैं। तो आप सबको ये विश्वास दिलाना चाहते हैं कि बहन कुमारी मायावती जी को अगर हम देश का प्रधानमंत्री बनाते हैं तो देश की सूरत और सीरत दोनों बदल जाएगी। लालगंज की जनता से यही अपील है, 25 मई को हाथी वाला बटन दबा करके ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वोट करिए और अपने इस ईमानदार और कर्मठ प्रत्याशी को आप लोकसभा ज़रूर भेजिए।
धन्यवाद बात करने के लिए आए। आइए आइए, क्या भैया क्या लगता है, सपोर्ट में रहेंगे आप?
जिंदाबाद जिंद क्या सपोर्ट पूरे लालगंज जनता की जो मांग थी, जैसे क्या है कि नेता अब तक जो भी लोग आए हैं तो तमाम नेता लोगों के लिए जो है कहीं ना कहीं बढ़िया आवास, एकदम गाड़ी में वी वी आई पी गाड़ी में आना जाना, खाना रहना।
सपोर्ट में रहेंगे इनके?
मगर हमको आप देखे होंगे अभी मेरे आ, फ़ोन में जो है कुछ आ, मतलब फ़ोटो है, वीडियो है, मैं दिखा सकता हूँ कि हम लोग जिस गांव में जा रहे हैं उसी गांव को अपना घर मान के, उसी गांव को अपना परिवार मान के, वहीं जो है जो रूखा सूखा जो बचा है, हाँ हाँ दिल की बातें कह भी रहे हैं और वहीं खा रहे हैं।
जी जी। जो दिल की बातें आप लोग कह रहे हैं भैया, क्या सपोर्ट रहेगा आपका?
Hundred percent hundred percent support है।
जी आइए महिलाएं, दो तीन महिलाएं इनसे पूछ लेते हैं।
और ये हम नहीं कह रहे हैं।
क्या दादी सपोर्ट करेंगे आप लोग?
हाँ करेंगे।
बड़े शिक्षित हैं, सपोर्ट करेंगे आप लोग ने, वोट देंगी?
हाँ शिक्षित हैं। हाँ हाँ देंगे।
वोट तो देंगे, कैसे देंगे? बटन तो दबाओ तो का नाम मोदी को चला जाता है, मायावती पाती नहीं है तो कैसे
आपने इनसे कहा नहीं कि आप लोग कि आप लोग कैसे मतलब कुछ रोक रोक लगाइए आप लोग ने?
बताई तो हैं, अब देखिए कैसे करते हैं सब।
इस बार पूरी जांच पड़ताल की जाएगी बूथ पर।
हाँ?
बूथ पर जो बूथ एकदम डंडा
आप लोग डटे रहेंगे पूरा,
मशीन मशीन गड़बड़ है ना।
और डंडा लेके
मतलब जो मोदी चोरी कर रहे हैं आप लोग करने नहीं देंगे,
नहीं।
करने नहीं देंगे, बिल्कुल करने नहीं देंगे और यहाँ से जिता के भेजेंगे।
मायावती के साथ देंगे हम लोग एकदम।
साथ देंगे।
एक इनका भी
इनका इनका साथ
अरे इनका भी देंगे।
साथ, हाथी
इनका भी साथ ना मायावती का साथ।
इनका साथ देंगी तभी मैं वो मायावती मजबूत होंगी।
हाथी का साथ हो गया तो इनका भी हो गया, बहन जी का भी हो गया।
क्यों नहीं साथ देंगे?
बहन जी को।
हाथी का हो गया तो इनका भी साथ हो गया और बहन जी का सबका।
सबका हो गया।
सिर्फ खाली मशीन के अथवा बटन में खराबी नहीं तो सब तो झाड़ देला मायावती के।
मायावती के साथ देना।
ईवीएम से चुनाव ना होके बैलेट पेपर से होना चाहिए, ये हमारी मांग है।
चलिए मांग तो कोर्ट में चला गया मामला, वो देखिए अब क्या क्या होता है। बाकी चीज़ यहाँ की थी और ये प्रत्याशी थी बसपा की लालगंज के, और यही कहेंगे कि वीडियो दबा के आप लोग शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।